अब जो हम topic पढ़ रहे हैं वो हमारा infix to post fix conversion बहुत important topic है यह भी और यहाँ पे let's say हमें infix expression लेते हैं यह हमारी expression है a plus b star c और जो हमारी post fix notation है that means जो हमारा desired output है वो हमें कुछ इस्तरह से चाहिए a b c star plus तो यह हमारा input है यह हमें output चाहिए इसके लिए जो हमने algorithm develop करनी है तो सबसे important बात मैं आपको यहाँ पे यह पता दू कि इस वाली algorithm में जो infix to post fix वाली conversion वाली algorithm है उसमें केवल और केवल हम operator stack का use करते हैं ठीक है केवल operator stack की use होती है that means जो हम stack यहाँ पे हम use करेंगे उसमें केवल और केवल जो push और pop operations हम perform करेंगे वो किनका करेंगे केवल operators का ही करेंगे तो यह सबसे important बात है और एक चीज जैसे कि हमने previous वीडियो में आपने पढ़ा था कि चाए infix हो चाए post fix notation हो चाए prefix हो तो तीनों में आपका जो operand का order है वो change नहीं होता ठीक है केवल और केवल changes किसमें आते हैं operator के order में तो यह important बात थी तो आईए सबसे पहले इससे पहले जो push and pop operations है उनको मैं आपको बता दूँ कि यह rule आप हमेशा follow करिए जब भी lower operator है हमारा that means stack में lower operator पढ़ा हुआ है और आप क्या करेंगे आप push operation perform करेंगे ठीक है and just in case अगर उल्टा हसका reverse process हम देखते हैं अगर stack में अगर हमारा higher operator पढ़ा हुआ है और incoming जो आ रहा है incoming operator अगर वो lower priority का है then हम pop operation perform करेंगे यह important चीज है algorithm की यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है let's say for example यहाँ पर जानते है star की priority ज् 10 से ठीक है तो that means सबसे पहले यह हमें input दिया हुआ है right हमारा input के in fix notation है तो सबसे पहले जैसे ही आप क्या करेंगे algorithm के लिए let's say हमने सबसे पहले a पढ़ा तो जैसे आपने a पढ़ा आप as it is a को print करा दीजे ठीक है let's say हमारी यह stack जो थी हमने यहाँ पर यह बना ली ठीक है a केवल operators push होंगे अभी empty है ठीक है इसके बाद हमने plus पढ़ा plus पढ़ा because it's an operator and this is an empty stack तो हम क्या करेंगे push operation perform करेंगे that means यहाँ पर हमारा plus गया इसके बाद हमने b पढ़ा b पढ़ा तो हम directly इसको as it is यहाँ पर print करा देंगे इसके बाद क्या है star star जो है आपका क्या है higher operator है higher priority operator है in comparison to plus star हमारा क्या है यह incoming operator है और जो stack में इस समय जो पढ़ा हुआ है वो क्या पढ़ा हुआ है plus पढ़ा हुआ है और इसकी priority low है तो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है अगर stack में जो पढ़ा हुआ है that means lower पढ़ा हुआ है और higher incoming operator है यह वाले जो हैं यह कौन से पता रहा है incoming operators अगर incoming operator की priority है वो higher है तो हम क्या करेंगे push operation perform करेंगे that means हम यहाँ पर क्या करेंगे star star को हमने यहाँ पुष कर दिया ठीक है इसके बाद फिर आप यहाँ पढ़ चुके है इसके बाद फिर हम क्या करेंगे c की तरफ आएंगे c को हमने पढ़ा c को हम as it is यहाँ पे print करा दे इसके बाद हमारी expression खतम हो गई है यहाँ पर right empty आ रहा है तो इसलिए हम क्या करेंगे अब जितनी भी stack है उसको हम पॉप करा देंगे तो यह top of the stack यह है तो सबसे पहले यह निकलेगा that means पहले star आएगा इसके बाद क्या आएगा plus आएगा तो इसके बाद आपका यहाँ पर problem है और बहुत असान है इसको solve करना main जो चीज आपको ध्यान रखनी हो बस यह है यह वाला जो rules है जब stack में क्या पड़ा हुआ है और incoming operators की priority क्या है उसके according आपने push and pop operations को perform करना है जो एक और important चीज जो यहाँ पर पूछी आती gate exam में mostly पूछी आती है वो पूछी आती है कि इस algorithm के दौरान maximum stack size कितना गया maximum stack size कितना गया operator stack में यह चीज mostly जातर gate exam में पूछी गई है आईए इसके उपर एक और example देखते हैं